Hello dear student, welcome once again in our YouTube channel. तो उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे और ठीक होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई तैयारी ठीक तरीके से कर रहे होंगे। तो आज हम लेके आए हैं मॉडल पेपर फाइव सॉल्व कराने के लिए। आपका MSc Enterance है, Lucknow University या किसी भी MSc Enterance के लिए आपका पेपर हो, ये हेल्प करेगा। Assistant professor, आप question देखेंगे एक बार जो हम यहाँ पे सॉल्व करा रहे हैं। question काफ़ी अच्छे अच्छे हैं। तो चलिए अपने आप को छोटा कर लेता हूँ और दिखाता हूँ question, फिर Discuss करते हैं जी। ठीक है, ओके, यहाँ रहा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मॉडल पेपर फाइव लेके आ चुके हैं हम। ओके, तो मॉडल पेपर फाइव है हमारे पास और हम देखो करा रहे हैं, कोर्स भी हमारा चल रहा है जो Botany MSc Entrance हो गया, CUET AU का या Assistant professor के लिए हो गया, आप ज्वाइन कर सकते हैं। अस्सी प्लस लोग ज्वाइन कर चुके हैं। क्लासेस हम ले रहे हैं डेली, दो दो क्लासेस हो रही हैं। तो यहाँ पे शुरू में पहले है जनरल एप्टीट्यूड, ये हम नहीं डील करेंगे और ये पेपर नहीं दे सकते हम क्योंकि ये हमारे test का पेपर है, जो पेड कोर्स, पेड कोर्स है ना, पेड मॉक test, उसका पेपर है। तो जो ज्वाइन है उनको हम दे सकते हैं सिर्फ, वो हमको मैसेज कर सकते हैं, लेकिन ऐसे सबको ज्वाइन अवेलेबल कराना तो वो हो जाएगा ना कि जो पैसे दिए हैं, ज्वाइन किए हैं, तो उनके कहेंगे कि हमने तो पैसे दिया था, आप सबको दे रहे हैं। तो चलो थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आप सबको अच्छे से दिखे, ठीक। या तो आप एक काम कर सकते हैं, हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा यार यहाँ पे दिख रहा है चीज़ें तो यहाँ से नोट कर लो ना, पीडीएफ से रख के क्या करोगे बताओ, इतने सारे पीडीएफ होते हैं। चलो पहला question है, which of the following इन्होंने सी पाम। तो सी पाम हम किसे बोलते हैं? पोस्टेलिया को हम सी पाम बोलते हैं, ठीक है। तो ये याद करना, पोस्टेलिया को सी पाम बोलते हैं। ओके, अच्छा नीचे नहीं, इससे करना। Okay, genetic recombination in blue green algae. Pen यहाँ पे रुक गया है और चल कहाँ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं देखूँगा कैसे, एक मिनट रुको, फिर से चूज कर लेता हूँ। ओके, अब सही है। Genetic recombination in blue green algae discovered by, तो एच डी कुमार ने खोजा था। अयंगर ने किसका खोज किया था? फ्रिस्चेला ट्यूबरोसा का डिस्कवरी किया था, ठीक है। एक और एल्गी थी ड्रैपलैंडियोप्सिस, ड्रैपलैंडियोप्सिस इंडिका, इसका कौन किए थे जी? वाई भारद्वाजा किए थे। किसने किया था? वाई भारद्वाजा, ठीक है। तो ये चीज आर्यन सिंह ने ब्लू ग्रीन एल्गी का यूज करके एन टू फिक्सेशन के बारे में बताया था।
ओके, चलो आगे चलते हैं। Which of the following statement is not true regarding Oedogonium? तो उ-, उडोगोनियम में देखो मैक्रेंडस और नैनेंड्रस स्पीसीज होते हैं। मैक्रेंडस मतलब जो बड़ा होता है, तो मैक्रेंडस जो होता है मोनोसियस और डायोसियस, यूनिसेक्सुअल बाइसेक्सुअल दोनों हो सकता है, ठीक है। नैनेंड्रस स्पीसीज आर बोथ, तो नैनेंड्रस जो होता है ड्वार्फ मेल गैमेट नैनेंड्रियम बोलते हैं, ये नहीं हो सकता है ऐसा। All of the above is not advance oogamous type sexual reproduction, बिल्कुल सही बात है। देखो nannandrous species are always dioecious and filamentous होते हैं, ठीक है, डायोसियस होते हैं ये, मोनोसियस नहीं हो सकते। Which of the following plant do not have pyrenoid? तो पायरेनॉइड क्या होता है? प्रोटेनेसियस कोर होते हैं, और सराउंड किससे होता है? Surround by starch sheath, starch sheath, ठीक है। तो ये वाउचेरिया में क्या होता है? एब्सेंट होता है। ये क्या करते हैं? कार्बन कंसंट्रेशन मैकेनिज्म के लिए काम करते हैं, फोटोसिंथेसिस ये सब के लिए। यार और पतला नहीं हो सकता है क्या? ओके शायद से, हाँ अब सही है। सेंसर मैकेनिज्म कहाँ पे पाया जाता है? तो sensor mechanism of the spore dispersal वो पॉलीट्राइकम में आपका मिलता है। एंथोसिरास को हम क्या बोलते हैं? हार्नवार्ट बोलते हैं। इसमें क्या रहता है? नॉस्टाक इसके थैलस में रहता है, नॉस्टाक रहता है इसके थैलस में। एंथोसिरास क्या होता है? ये लाइफ टाइम इसका स्पोरोफाइट ग्रो करता रहता है, ठीक है। और यहाँ पे क्या मिलते हैं? स्यूडो इलेटर मिलते हैं, जहाँ पे स्पाइरल थिकनिंग एब्सेंट होता है। ओके, स्पैग्नम को बॉग मास बोलते हैं, पिट मास बोलते हैं। यहाँ पे रिटॉर्ट सेल होता है, वेजिनोला होता है, ये जानते रहेंगे। Which one of the following show continuous spore production throughout the growing season due to the activity of basal meristem? तो एंथोसिरास का स्पोरोफाइट जो होता है लाइफ टाइम ग्रो करते रहता है, इसलिए लाइफ टाइम ग्रो करते रहते हैं स्पोर। फ्यूनरिया को हम कार्ड मास बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कार्ड मास, क्योंकि इसका सीटा जो होता है, सीटा जो होता है कर्व्ड हो जाता है। स्फैग्नम के बारे में बताया, पोरेला ये है। Which one of the following bryophyte है जो स्टोमेटा प्रेजेंट ऑन स्पोरोफाइट? तो इसका जो एपोफाइसिस वाला रीजन होता है, एपोफाइसिस वाला रीजन, वहां पे स्टोमेटा होते हैं। मार्केंसिया में क्या होता है? जेम्मा कफ होता है ना, जेम्मा कफ होता है। और इसका क्या होता है? आर्चिगोनियोफोर इन्वर्टेड होते हैं। आर्चिगोनियोफोर जो होते हैं, ऐसे मान लो थैलस होता है तो यहाँ, यहाँ ऐसे लटके लटके आर्चिगोनियोफोर बने होते हैं ना। ओके, रिसिया में सिर्फ कैप्सूल होता है जी, कैप्सूल। और रिसिया का जो रिसिया फ्लूटेंस है वो क्या है आपका? फ्लोटिंग स्पीसीज है। Which one of the following is not a fungal disease? तो angular leaf spot of cotton जो है ये जेंथोमोनास काज करता है, जो कि एक बैक्टीरिया है।
Green ear disease of bajra स्क्लेरे इसको स्पोरा ग्रामिनिकोला करता है। Red rot of sugar cane Colletotrichum करता है, कोलिटो ट्राइकम करता है ना। टिक्का डिजीज कौन कराता है? टिक्का डिजीज सर्कोस्पोरा कराता है। Fungal spore produce externally at the tip of hyphae, तो टिप ऑफ हाइफी पे जो होता है देखो ऐसे ऐसे करके हाइफी बना होता है, ब्रांच एंड ब्रांच हो जाता है, तो टिप ऑफ हाइफी बने तो उसे कोनिडिया बोलेंगे, ये कोनिडियोफोर बोलते हैं इसको ना। The fruiting body in Agaricus, तो एगेरिकस कहाँ का है? बेसिडियोमाइकोटिना का है, तो बेसिडियोकार्प कहेंगे। मार्केला कहाँ का है? एस्कोमाइकोटिना का है, तो एस्कोकार्प कहेंगे इसे। Statin use for lowering blood cholesterol level, तो स्टैटिन कहाँ से बनता है? मोनोएस्कस से मिलता है, जो कि एक तरह का ईस्ट ही है। साइट्रिक एसिड कहाँ से बनता है? तो साइट्रिक एसिड एस्परजिलस नाइगर से मिलता है। ये कहाँ से मिलता है? आपका ट्राइकोडर्मा से मिलता है। स्टैटिन मैंने बताया था मोनोएस्कस से मिलता है, ब्यूटारिक एसिड क्लास्ट्रीडियम से मिलता है। नोड फैक्टर हमने बताया था, लेग्यूम प्लांट होते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, राइजोबियम बैक्टीरिया सिम्बियोटिक एसोसिएशन करके वहां पे रहते हैं। तो नोड फैक्टर जो होते हैं लाइपोचीन लाइपोकाइटिन ओलिगोसेकेराइड के होते हैं, ठीक। कैल्शियम बाइंडिंग प्रोटीन वो नहीं है कुछ। एस्पिरिन जो है वह derive from acid salicylic acid found in, तो एस्पिरिन कहाँ से होता है? विलो के ट्री बार्क से निकाला जाता है जी। अगला क्वेश्चन है कि पॉलीपेप्टाइड चेन होता है, टू टर्मिनल होते हैं, एक कार्बोक्सिल टर्मिनल होता है, एक होता है अमीनो टर्मिनल। तो कौन सा सही है? तो लेफ्ट साइड जो होगा देखो ऐसे बनाएंगे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या रहेगा, यहाँ पे एन टर्मिनल रहेगा और यहाँ पे सी टर्मिनल रहेगा, एन सी। तो N terminal represent on the left side and C terminal on the right side. Hydrogen bond between CO group of amino acid N is hydrogen bonded NH group with amine acid N plus three, ठीक है, ऐसे करके N प्लस थ्री से बाइंड होता है तो बीटा टर्न होता है, N प्लस फोर होता है अल्फा हेलिक्स ये सब, तो बीटा टर्न पे होता है। Okay, which part of chlorophyll is responsible for absorption of light, तो जो फोर पायरिंग रिंग होता है जहाँ पे मैग्नीशियम होता है सेंट्रल मेटल एटम की तरह, वही एब्जॉर्ब करता है। ओके, चलो अगला चलते हैं। The positively charge amino acid present in histone include, तो जो पॉजिटिवली चार्ज होता है अमीनो एसिड वो आर्जिनिन और लाइसिन होता है। Cell organelle can be physically separated from each other by, तो बहुत सारे सेल ऑर्गेनेल का एक डेंसिटी होता है, तो ऐसे एक ऐसे लेते हैं ट्यूब, उसमें सेल को भरते हैं, फिर इसको क्या कराते हैं, सेंट्रीफ्यूज कराते हैं, रोटेट करवाते हैं बहुत तेज़ी से, तो अपने वजन के कारण, अपने डेंसिटी के कारण ये सेपरेट होने लगते हैं। तो सबसे पहले कौन सेंट्रीफ्यूज होगा, जो सबसे भारी हो गया यानी कि न्यूक्लियस, और सबसे बाद में सेंट्रीफ्यूज कौन सा ऑर्गेनेल होगा, तो राइबोसोम होगा।
चलो आगे चलते हैं। Which one of the following statement are correct, काफी लंबा चौड़ा क्वेश्चन है, चलो देख लेते हैं, कोई इशू नहीं है। थोड़ा सा मैं स्क्रीन आउट करता हूँ और क्वेश्चन पढ़ते हैं, एक एक करके चलो देखते चलते हैं। The chromatin fibre coiled and condense at prophase stage of cell division to form chromosome. The packaging of chromatin at higher level require protein called non histone NSC protein. तो ये तो सही है। ये क्वेश्चन क्या करना ना, इसको कराने में क्या है, देखो मैं बता देता हूँ। अब जैसे देखो यहाँ पे यूक्रोमेटिन है, तो यूक्रोमेटिन तो आपसे पूछ लेता है कि क्रोमोसोम का कौन सा पार्ट जो होता है लाइट स्टेन लेता है, तो यूक्रोमेटिन लेता है। कौन सा पार्ट जो रहता है डार्क स्टेन रहता है, हेटेरोक्रोमेटिन। हेटेरोक्रोमेटिन जो होता है इनएक्टिव होता है। ग्रिफिथ ने, मैंने एक्सपेरिमेंट के बारे में बताया था, 1928 में किए थे, ठीक है, स्ट्रेप्टोकाकस न्यूमोनिया के ऊपर डीएनए एज जेनेटिक मटेरियल की खोज में, तो ग्रिफिथ ने S third R second strain का यूज किया था। तो यही सारे आरएनए न्यूक्लिक के बाद फर्स्ट जेनेटिक मटेरियल, देखो ये पॉइंट सही है। तो ऐसे करके मेसेल्सन इस साल तो देखोगे तो टू थ्री पहला देखो गलत है, क्यों गलत होगा, क्योंकि नॉन हिस्टोन प्रोटीन नहीं, वहाँ पे क्या होता है हिस्टोन प्रोटीन होता है ना, तो पहला देखो गलत हो जाएगा। तो ऐसे चूज करोगे, पहला गलत हो गया तो पहला यहाँ से चला जाएगा, पहला यहाँ से चला जाएगा, फिर दूसरा सही है, तीसरा, चौथा देखो गलत, ऐसे ऑप्शन दे के करोगे ना, चौथा इसलिए गलत होगा क्योंकि हर यहाँ पे the Griffith experiment Streptococcus pneumoniae bacteria use as stain of bacteria produce rough colony. तो एस से क्या करते हैं, स्मूथ बनाते हैं, क्या बनाते हैं जी, स्मूथ बनाते हैं। तो ये भी गलत हो गया। तो ऐसे एलिमिनेशन मेथड लगा के ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। तो चौथा भी गलत हो गया, तो ये सही होगा, सॉरी हाँ यही तो सही होगा। Which one of the following is called the brain of the cell, तो जो हमारे सेल को कंट्रोल करता है, क्या करता है जी, जो हमारे सेल को कंट्रोल करता है ना, तो उसे हम क्या बोलते हैं, ब्रेन ऑफ द सेल बोलते हैं। राइबोसोम को क्या बोलते हैं, प्रोटीन फैक्ट्री बोलते हैं ना। माइटोकॉन्ड्रिया को क्या बोलते हैं, power house of the cell बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं, क्लोरोप्लास्ट को kitchen of the cell. Protein insertion into mammalian ER membrane typically, तो देखो क्या होता है, एक पोस्ट ट्रांसलेशनल होता है, एक को ट्रांसलेशनल होता है। तो अगर हम बात करें गाल्जी बॉडी, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और लाइसोसोम को, तो इसमें क्या होता है, को ट्रांसलेशन, यानी कि प्रोटीन बनते रहता है एक तरफ से, एक तरफ से ट्रांसपोर्ट होते रहता है, लेकिन उसको जाना रहे दूसरे ऑर्गेनेल लाइक माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम में, तो एक बार पूरी तरह से प्रोटीन बनेगा फिर जाएगा, वो होता है पोस्ट ट्रांसलेशनल। थ्री चैम्बर्ड स्पोरेंजियम कहाँ पे मिलता है, तो साइलोटम में थ्री चैम्बर्ड मिलता है sporangium. In Selaginella development of female gametophyte बहुत ज़्यादा जरूरी, एंडोस्पोरिक होता है, अंदर होता है सेल के। In which of the following Selaginella differ from Adiantum, तो Adiantum is a homosporic and Selaginella is a heterosporic. अगला क्वेश्चन है एम्फीफ्लोइक सिफोनोस्टील मार्सेलिया में होता है, मार्सेलिया के राइजोम में, कहाँ पे होता है, राइजोम में।
चलो आगे चलते हैं। The girdle leaf traces Cycas में कैसा होता है? तो साइकस में ऐसे ऐसे ट्रेसेस बनते हैं स्टेम में आधे आधे, तो इसे ग्रिडिल लीफ ट्रेसेस बनते हैं। जहाँ से जैसे मान लो ये स्टेम होते हैं ना, तो स्टेम से यहाँ से लीफ निकलता है तो यहाँ पे यहीं पे ट्रेस बनता है। अगला क्वेश्चन है what is true for Pinus. तो पाइनस का वुड जो होता है पिक्नोजाइलिक होता है और यहाँ पे इक्टोमाइकोराइजा होता है। ओके, पाइनस का पिक्नोजाइलिक तो साइकस का कैसा मैनोजाइलिक होता है, ठीक है। और उसमें क्या मिलता है जी, कोलोराइड रूट मिलता है। Testa in seed of Pinus develop from, तो टेस्टा जो डेवलप होता है वो middle stony layer of integument. Integument के तीन लेयर होते हैं, outer fleshy, middle stony, inner fleshy. तो ये मिडिल स्टोनी लेयर से टेस्टा बनता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा कोई भी एग्जाम हो। यूनिफोलियर इस पर कहाँ पर होता है, पाइनस, पाइनस मोनोफाइला में होता है। बाईफोलियर कहाँ पर होता है, पाइनस सिल्वेस्ट्रिस में होता है। ट्राइफोलियर कहाँ पर होता है, पाइनस लांगिफोलिया, पाइनस जियार्डियाना में होता है। पेंटाफोलियर पाइनस वेलिचियाना में, इसको हम खासी पाइन बोलते हैं, खासी नहीं ब्लू पॉइंट बोलते हैं, ब्लू पाइन, खासी पाइन उसको बोलते हैं इंसुलैरिस को, चिलगोजा पाइन जिरार्डियाना को। Embryonal axis which connect plumule and radicle, तो प्लूम्यूल और रेडिकल को कौन कनेक्ट करता है, टिगेलम कनेक्ट करता है। देखोगे तो डायग्राम होगा, तो टिगेलम देख रहे हो यहाँ पे कनेक्ट कर रहा है ये जो चीज़ है पूरा। हम्म। अगला question, choose the incorrect statement among following. Root are positive geotropic सही है। Lateral branches have the endogenous origin सही है, यानी कि ये पेरिसाइकल से ओरिजिनेट होती हैं। Lateral branches of root arise from inner to pericycle ये सही है। In root apical meristem, in root apical meristem present in apical region नहीं होता है जी, ये क्या होता है, सब एपिकल होता है। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ एपिकल रीजन पे तो क्या होता है आपका रूट कैप होता है, एपिकल मेरिस्टेम सब एपिकल होता है। Which of the following is true for caudex habit of tree, तो कॉडेक्स हमने क्या बताया था, जैसे नारियल वारियल हो गए ये सब जो अनब्रांच रहे और क्लस्टर ऑफ लीफ रहे वो टिप पे रहे। हमने बताया था आपको, अ, स्टेम ब्रांच एक्रोपिटल मैनर, तो ब्रांच एक्रोपिटल मैनर में तो ये तो वो हो गया ना आपका एक्स करेंट हो गया। Stem grow in ground internode hollow and solid, solid node, ये रनर की बात कर रहा है। तो डेली क्वेश्चन ट्री बताया था, एक्सकरेंट ट्री बताया था, कॉडेक्स ट्री बताया था। यहाँ पे देख सकते हो सारा लिखा हुआ है। एक कल्म होगा, रनर नहीं, इसको कल्म बोलना, रनर भी बोल सकते हो। अब देखो ये दे, देख रहा है एस्टिवेशन, एम्ब्रिगेट मतलब पार्टिकुलर डायरेक्शन में ना रहे, जो पेटल एंड सेपल रहे उनका जो रहे मतलब टच ना करे पार्टिकुलर डायरेक्शन में, एक बेकार डायरेक्शन है। वालवेट रहे, वालवेट जो रहे, वालवेट कहीं पे टच ना करे, ऐसे ऐसे रहे, ठीक है।
और क्या है फिर वेक्सिलरी रहे तो वेक्सिलरी ये कहाँ पे रहता है, पी में रहता है। इसमें देखो ये, ये जो है इसमें वेक्सिलरी रहता है। वाल्वेट जो रहता है इसमें रहता है। ट्विस्टेड जो रहता है ये सही है, ट्विस्टेड यहाँ पे रहेगा। मालवेसी में ट्विस्टेड रहेगा देखो, और वेक्सिलरी रहेगा पी में, वाल्वेट एस्केलपेडेसी में रहेगा, इम्ब्रिकेट सही है। चलो अगला चलते हैं फिर। देखो ये क्या है, लेमन में रहेगा तो क्या रहेगा, एक्जाइल प्लेसेंटेशन। डायंथस में कैसा रहेगा, फ्री सेंट्रल। डायग्राम वाले क्वेश्चन है, ऐसे एग्जाम में नहीं आएंगे। आर्जीमोन में क्या रहेगा, पारिटल रहेगा, ये पाराइटल है। सनफ्लावर में कैसा रहेगा, बेसल रहेगा। Which of the following theory state that root and shoot apex of plant contain dermatogen, periblem और प्लूरोम? तो किसने दिया था, हैंस्टीन ने यह थ्योरी दिया था, तो हिस्टोजन थ्योरी दिया था। इससे क्या बनता है, इससे बनता है एपिड-, एपिडर्मिस, इससे कॉर्टेक्स, इससे vascular bundle. The conventional ovule lacking the member of family, किस फैमिली में ओव्यूल लैक होता है, वो होता है Loranthaceae family. Match the following partial stem parasite क्या है, लोरेंथस है। सैप्रोफि-, सैप्रोफिटिक प्लांट क्या है, वो है Monotropa Neottia. Partial root parasite Santalum. Total root parasite Striga हो गया, बेलेनोफोरा हो गया, रेफ्लिसिया हो गया। टोटल स्टेम पैरासाइट कस्कुटा हो गया। यहाँ पे देख सकते हो दिया गया है, पढ़ लेना, स्क्रीनशॉट ले लो। Pollination in orchid, Ophrys orchid कैसा होता है, तो उसमें होता है जी स्यूडो कॉपुलेशन, मतलब फ्लावर को देख के ना इंसेक्ट को लगता है कि वो फीमेल इंसेक्ट है और जाके उसे कैपुलेट करने की कोशिश करता है और पॉलिनेशन करवा लाता है। If number of chromosome in root cell of male plant is 120, male plant में 120 है एंड फीमेल प्लांट में 60 है, what will be the number of chromosome in their endosperm. तो फीमेल में अगर 60 है तो ऐसे 60 टू एन बनेगा तो 120 रहेगा फीमेल के पास, ऐसे रहेगा। फिर यहाँ से हैप्लॉइड 60 निकल के जाएगा। फीमेल प्लांट में लीफ सेल अच्छा है तो लीफ सेल तो डिप्लॉयड हो गया 60 है ना, तो यहाँ पे 60 रहेगा क्योंकि गैमेट हैप्लॉइड होते हैं, तो ये 30 प्लस 30 रहेगा सेकेंडरी न्यूक्लियस में, इसको क्या आएगा 60 आके फ्यूज करेगा, तो 60 60 कितना हो गया 120 हो गया। रेटिनाकुलम कहाँ पे मिलता है, तो एकेंथेसी में मिलता है, यहाँ पे एकेंथेसी है, आप देख लेना। अनइक्वल एंथर लोब भी यहाँ पे मिलता है, एंथर लोब।
और क्या मिलता है? सिस्टोलिथ यहाँ पे मिलता है, सिस्टोलिथ। बाइलिप्ड कोरोला होता है, ठीक है। अरे कोरोला का साइज छोटा बड़ा होता है यार। T division pattern Carper Kappe theory में होता है, वहां पे कुछ सेल ऐसे ऊपर की तरफ डिवाइड करती हैं और कुछ सेल नीचे की ओर डिवाइड करती हैं। मैच द फॉलोइंग बहुत ज़्यादा जरूरी है जी, ठीक है। एपिकल सेल थ्योरी नोगोली ने दिया था, उन्होंने बताया था कि एक सिंगल सेल होता है जो प्लांट बॉडी को बनाता है, जो कि डिस्कार्ड कर दिया। हिस्टोजन थ्योरी हिस्टोजन हेस्टिन ने दिया। एनयू initial and meristem D Aten theory Boart ने दिया। ट्यूनिका कार्पस थ्योरी स्मिथ ने दिया। Mantle core hypothesis Popham and Chan ने दिया। हिस्टोजेनिक लेयर थ्योरी डरमन ने दिया, तो याद कर लेना। बेंथम हुकर के अकॉर्डिंग रोजेल्स कहाँ पे है, तो रोजेल्स बिलोंग करता है कैलिसीफ्लोरी से। Suppose a mouse with black coat breed, ठीक है, ब्लैक है mouse with albino mice, albino से हो रहा है, option have the grey coat phenotype, मतलब दो अलग अलग कलर मिला रहे हैं, एक नया ही कलर बन गया, तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस है। जैसे वो कराए थे ना मीराबिलीज को, पिंक बन गया था, कार्ल कोरेंस ने डिस्कवर किया था 1908 में। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, which of the following statement are correct. तो haemophilia is sex link recessive disease, बिल्कुल सही बात है। Down syndrome is due to the aneuploidy नहीं, ट्राइसोमी की वजह से होता है। हाँ तो एन्यूप्लॉइडी हो गया ना, एन्यूप्लॉइडी मतलब घटना या बढ़ना, तो ट्राइसोमी सही है। एन्यूप्लॉइडी का मतलब होता है घटना या बढ़ना। Phenylketonuria is autosomal dominant नहीं, ऑटोसोमल रिसेसिव है, तो ये गलत हो गया, ये सही हो गया। Sickle cell anaemia is X link recessive gene disorder, तो sickle cell anaemia X link recessive नहीं है, ये ऑटोसोमल रिसेसिव है, तो वन टू फोर सही है। चलो अगला चलते हैं। Match the following, Antirrhinum species में इनकम्प्लीट डोमिनेंस खोज किया गया था। हीमोफीलिया मेंडेलियन डिसऑर्डर है, ग्रिफिथ ने ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल के बारे में बताया था। ड्रोसोफिला डाईहाइब्रिड क्रॉस के लिए यूज किया जाता है। रोहो फैक्टर क्या कराता है? ट्रांसक्रिप्शन कराता है। सिग्मा फैक्टर क्या कराता है? ट्रांसक्रिप्शन को इनिशिएट कराता है। रोहो फैक्टर क्या कराता है? ट्रांसक्रिप्शन को हाल्ट कराता है, रोकता है। एक पी प्लांट है जहाँ का ratio nine is to seven आ रहा है, तो याद कर लेना है कम्प्लीमेंट्री का रेशियो है। अगर twelve ratio three ratio one आए तो डोमिनेंट एपिस्टेटिस, क्या जी? डोमिनेंट एपिस्टेटिस। अगर नाइन थ्री फोर आए तो रिसेसिव एपिस्टेटिस। ओके, अगर फिफ्टीन इज टू वन आए तो डुप्लीकेट फैक्टर।
तो ये सब चीज़ें याद रखना। चलो आगे चलते हैं। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, काफ़ी लंबा चौड़ा क्वेश्चन है। इसमें आपको क्या कह रहा है कि सीक्वेंस, करेक्ट सीक्वेंस में अरेंज करना है। तो सबसे पहले क्या होगा, डीएनए रिप्लिकेशन के बारे में, तो सबसे पहले होगा यहाँ पे reorganisation and initiation of point of initiator protein, मतलब एक डीएनए का फ्रेगमेंट रहेगा ऐसे ऐसे करके, ये ऐसे खुलेगा, फिर यहाँ पे क्या होगा, सारे रिप्लिकेशन करने वाले एंजाइम जाएंगे यहाँ पे बाइंड करेंगे। तो पहला फोर, देखो फोर सब में है। फिर क्या होगा, फिर क्या होगा, डिसोसिएशन ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड, फिर यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ा जाएगा। फिर क्या होगा, होगा आपका फॉर्मेशन ऑफ आरएनए प्राइमर, तो आरएनए प्राइमर बनेगा, वो रास्ता दिखाएगा, डीएनए पॉलीमरेज वहाँ पे जाएगा, काम करेगा। फिर क्या होगा, आरएनए प्राइमर को वहाँ से रिमूव किया जाएगा, फिर जो ओकाजाकी फ्रैगमेंट रहेंगे लैगिंग स्ट्रैंड में उनको भर दिया जाएगा। तो ऐसे करके डीएनए रिप्लिकेशन से हो जाएगा। निक ट्रांसलेशन, ठीक है, निक ट्रांसलेशन किससे किया जाता है, एक्सोन्यूक्लियेज एक्टिविटी कौन शो करता है, प्रूफ रीडिंग कौन शो करता है, तो आपका डीएनए पॉलीमरेज वन है। In order for the human population to achieve zero population growth, which of the following must occur? तो जीरो पॉपुलेशन ग्रोथ मतलब कोई भी पॉपुलेशन ना हो तो जितना मरने वाले हैं उतना पैदा होने वाले हो, मतलब जितना पैदा हो उतना मरे भी। Pre reproductive individual and post reproductive individual वहाँ पे सेम हो। Which of the following statement is true? The ecological pyramid of number is inverted in tree ecosystem. तो ट्री पे क्या होता है, एक बेचारा ट्री होता है, ट्री पे क्या होते हैं, दस पंद्रह चिड़ियाँ बैठी होती हैं, दस पंद्रह चिड़िया के ऊपर पैरासाइट के उप-, रूप में बहुत सारे इंसेक्ट होते हैं। तो ये ट्रॉफिक लेवल वन पे क्या हो गया, ट्रॉफिक लेवल वन पे एक पेड़ हो गया, चिड़िया पाँच हो गई, चिड़िया के ऊपर इंसेक्ट हो गए पचास। तो ये देखो इन्वर्टेड बन रहा है ना, तो ये चीज़ है। एनर्जी का जो होता है पिरामिड हमेशा क्या होता है, सीधा होता है। पॉन्ड इकोसिस्टम का पिरामिड ऑफ बायोमास उल्टा होता है और ट्री इकोसिस्टम का नंबर उल्टा होता है ना। Transitional zone between two area ecotone बोलते हैं, और इकोटोन के बीच में अगर प्लांट कोई ग्रो करे तो उसे इकोक्लीन बोलेंगे। इक्वैड क्या होता है, इकोफीन को ही इक्वैड बोलते हैं, हमने बता दिया है ये चीज़ें। निके क्या होता है, निक इज ए एरिया या प्लेस जहाँ पे आप रहते हैं और इंटरेक्ट करते हैं अपने एबायोटिक एंड बायोटिक एनवायरनमेंट से। सकर फिश अगर सार के ऊपर मिले तो इसे हम कमेंसलिज्म बोलते हैं। कमेंसलिज्म का मतलब होता है कि आप किसी का मदद कर रहे हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, आपको, आपका उससे कोई घाटा नहीं हो रहा है लेकिन सामने वाला का फ़ायदा हो रहा है। सिम्बायोसिस मतलब दोनों का फ़ायदा है। प्रीडेशन मतलब कोई किसी को पकड़ के खा जा रहा है। पैरासाइटिज्म जहाँ पे होस्ट को घाटा हो रहा है, पैरासाइट को फ़ायदा हो रहा है। Analogous structure we look for, तो एनालॉगस और होमोलॉगस स्ट्रक्चर होते हैं। एनालॉगस का मतलब होता है देखने में सेम हो, काम करने में सेम हो, लेकिन उनका ओरिजिन डिफरेंट हो। होमोलॉगस का मतलब क्या होता है, जो देखने में डिफरेंट हो लेकिन उनका ओरिजिन सेम हो। तो ये similarity in appearance and function but different in structure. Analogous, analogous देखो यही है, उड़ने के लिए काम है लेकिन इनका ओरिजिन अलग अलग हो सकता है।
अपीयरेंस ऑफ फेशियल हेयर, अगर कोई भी ऐसे एंसेस्ट्रल करेक्टर है, किसी को पूंछ दिखने लगे, कोई ऐसे करके किसी को अक्ल डाढ़ हो, कोई ऐसे करके कान अपना हिला सकता हो, तो वो एटाविज्मिक करेक्टर है। अगला क्वेश्चन है, fitness was the fitness refer by Darwin. Darwin ने नेचुरल सिलेक्शन का स्टडी किया था तो फिटनेस के बारे में बताया था कि आपको फिट होना चाहिए। तो हम अभी फिजिकल हेल्थ से फिटनेस का बात करते हैं, लेकिन डार्विन गए थे रिप्रोडक्टिव फिटनेस, जो जितना ज़्यादा बच्चा पैदा करेगा वो उतना ही फिट है। <laughs> बढ़िया कॉन्सेप्ट है वैसे। चलो अगला चलते हैं। In biology fitness is the susceptibility suitability of an organism और species for the reproductive success. A such gene can persist throughout the generation. देखो यही है ना, एक है फिर चिल्ड्रेन है फिर ग्रांड चिल्ड्रेन, ठीक। अगला है one day you are eating किशमिश, okay, and one किशमिश slip from your hand and get into the glass filled with water, what happen? तो भैया किशमिश ग्लास में चला जाएगा तो वो फूल जाएगा, क्योंकि वो क्या हो जाएगा, इंडो ऑस्मोसिस होगा, ठीक है। It become more turgid until pressure potential of the cell reach is osmotic potential. थोड़ा कॉन्सेप्चुअल है, पढ़ोगे तो आएगा। ओहो, my girlfriend observe a plant in her garden, बढ़िया है भाई। तो गर्लफ्रेंड है सच में। She hypothesized that the stem height exhibit incomplete dominance. To check for her, she created true breeding line of tall and short plant. She then crossed the each sample of 2000 progeny. Which of the following case match the hypothesis? तो ये टेस्ट क्रॉस करा रही है, ठीक है। अच्छा टेस्ट क्रॉस नहीं, क्या करा रही है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस करा रही है ना। तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस का रेशियो आपको बस पता होना चाहिए, one ratio two ratio one मिला लो। देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तो नहीं आ रहा है, यहाँ पे भी नहीं आ रहा है, यहाँ पे भी नहीं आ रहा है। देखो यहाँ पे वन टू वन, तो ये वाला सही हो गया। लुइस पास्चर ने क्या किया था, फर्मेंट, फर्मेंटेशन के बारे में बताया था। कोहने ने टर्म एंजाइम दिया था। बुचनर ने क्या किया था, जाइमेज की डिस्कवरी की थी। सुमनर ने क्रिस्टलाइज किया था यूरियोज को। Evidence for existing of two pigment system, photo system first and second, तो इमरसन एंड लेविस ने बताया था। The Calvin cycle is light independent process that occur in the stroma of chloroplast, बिल्कुल सही बात है। During the Calvin cycle carbon dioxide is fix into glucose, ये भी है। Reason is the correct explanation, सब सही है। A boy is studying transport of certain type of molecule into a cell, okay बढ़िया है भाई, पढ़ाई करने दो लड़कियों को। When the cell are poisoned with a chemical that inhibit energy production, transport, transport slow down. Normally the molecule study by the boy is. तो स्टडी कर रहा था ट्रांसपोर्ट का, ठीक है, फिर उसने कोई पॉइजन दे दिया और वो रुक गया। तो पॉइजन से कौन रुक सकता है, वो रुक सकता है आपका एक्टिव ट्रांसपोर्ट, क्योंकि एक्टिव ट्रांसपोर्ट के लिए क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए। एनर्जी प्रोडक्शन रुक गया तो एनर्जी मिलेगा नहीं, तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट होगा नहीं। How many CO2 molecule produced during oxidative of one molecule of acetyl coenzyme in citric acid cycle? तो देखो एसिटिल कोएंजाइम ए था, ओके, ये गया ऑक्सीड, ये क्रेब्स साइकिल में जाता है तो जानते हो ये किससे बाइंड करता है, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड से बाइंड करता है, जो कि फोर कार्बन का होता है, ये दो कार्बन का होता है, ठीक। तो ये बाइंड करके सिक्स कार्बन बनते हैं। ओके, और फिर एट द लास्ट जब आपका बनता है तो ये पाँच बनता है, फिर चार कार्बन बनता है, दो हो रहा है ड्यूरिंग क्रेब्स साइकिल, तो मेरे हिसाब से दो होना चाहिए। दस for each two carbon dioxide molecular form. देखो दो यहाँ पे आंसर में दिया है, लेकिन यहाँ पे गलत टिक है, ये दो होना चाहिए ना। अरे देखो वही तो बता रहा हूँ, एसिटिल कोएंजाइम में है और ओ, ओ ए ए से बाइंड किया, पहले साइट्रिक एसिड बना, फिर एक कार्बन निकला तो अल्फा कीटोग्लूटरिक एसिड बना, फिर अल्फा कीटोग्लूटरिक से एक कार्बन निकला तो सक्सिनिल कोएंजाइम में बना जो कि फोर कार्बन का है, फिर यही चेंज होकर फ्यूमरिक एसिड ऑक्जेलो एसिटिक एसिड में बनाता है, तो मतलब छः से चार हो रहा है, मतलब दो लॉस हो रहा है कार्बन डाइऑक्साइड। अगर आपसे पूछता पायरुविक एसिड से तो तीन कार्बन लॉस्ट होते हैं ना। चलो, Cambium is a lateral meristem and cause growth in wheat, बिल्कुल सही बात है, चौड़ाई में बढ़ाता है। Cambium is made up of fusiform and ray initial, बिल्कुल सही बात है। अब कैम्बियम देखो ग्रोथ कराता है लेटरल, इसलिए ग्रोथ कराता है कि और फ्यूजीफॉर्म और रे इनिशियल में से बना होता है, ऐसा नहीं होता है, उसकी एक्टिविटी होता है। तो बहुत assertion reason true but reason is not correct explanation of assertion. Asteraceae is largest family of the flowering plant, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि यहाँ पे देखो सॉल्व करना है तो क्योंकि लगा दो बस, क्योंकि Gramineae is the largest monocot family, Asteraceae इसलिए लार्जेस्ट फैमिली है क्योंकि मोनोकाट का लार्जेस्ट फैमिली ग्रेमिनी है, इसलिए ऐसा नहीं है। तो दोनों सही है लेकिन करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। RNA was a first genetic material क्योंकि essential life process such as metabolism, translation, splicing arising around RNA. तो आरएनए इसलिए जेनेटिक मटेरियल हम कह सकते हैं क्योंकि सबसे पहले लाइफ का प्रोसेस स्प्लाइसिंग सबसे पहले आरएनए में ही देखा गया था, बिल्कुल कह सकते हैं, सही है। रीड करना है फॉलोइंग स्टेटमेंट को। Centromere is concern with the splitting of chromosome. अगला है ऑक्सीसोम प्रेजेंट इन सेंट्रोमियर में नहीं, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, तो ये गलत हो गया। Assertion is true, reason is false. Nyctanthes में क्या होता है? Cortical vascular bundle, most most important. Mirabilis में मेडुलरी वैस्कुलर बंडल, ड्रेसिना में एम्फीवेसल, कस्कुटा में ड्वार्फ वैस्कुलर बंडल, ये तीनों बहुत ज्यादा जरूरी है, याद कर लेना। पॉलीगोनम कहाँ पे होता है? आर्थोट्रोपस ओव्यूल होता है पॉलीगोनम में आर्थोट्रोपस। रेननकुलस में हेमीट्रोपस, एम्फीट्रोपस पापावरेसी में, मस्टर्ड में कंपाइलोट्रोपस, सरसिनो। यहाँ से सरसिनो और हेमीट्रोपस बहुत ज़्यादा जरूरी है। रूट प्रेशर को मैनोमीटर से, ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन नहीं ट्रांसपायरेशन को फोटोमीटर से, ग्रोथ को ऑक्सीनोमीटर से, स्टोमेटल साइज को पोरोमीटर से और ओ टू ऑक्सीमीटर से मेजर करते हैं। मेटासेंट्रिक कैसा होता है? जहाँ पे सेंट्रोमियर मिडिल पे होता है, देखो यहाँ पे मेटा से मिडिल पे रहेगा, सब मेटा से थोड़ा मिडिल से दूर, एक्रोसेंट्रिक अक्रॉस द टिप और टीलोसेंट्रिक एकदम टिप पे रहेगा। विंड पॉलिनेशन को एनिमोफिली बोलते हैं, बैट पॉलिनेशन को चिप्टरोफिली बोलते हैं, चिरेप्ट्रोफिली, बर्ड पॉलिनेशन ऑर्निथो बोलते हैं, इंसेक्ट पॉलिनेशन को एंटोमो, सबसे ज़्यादा यही होता है।
F A D flavin adenine dinucleotide ये कराता है आपका हाइड्रोजन का ट्रांसफर, एटीपी कराता है फास्फेट ग्रुप का ट्रांसफर, बायोटिन कराता है कार्बोक्सिल ग्रुप का ट्रांसफर, थियामिन पायरोफॉस्फेट कराता है डीकार्बोक्सिलेशन। ठीक है, तो चलो आओ स्लाइड पे चलते हैं, मतलब अपने यहाँ पे आते हैं, स्लाइड तो हो गया ना। तो यहाँ पे हमने कर लिया है पचहत्तर क्वेश्चन। तो उम्मीद करता हूँ आप सबको क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। मुझे लगा माइक नहीं लगा है क्या, फिर से लगा है। चलो चलता हूँ, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, दोस्तों में शेयर करो, और जाते जाते यार कमेंट सेक्शन में कमेंट तो कर दिया करो कि कैसा लगा। ओके।